हेलो गाईज, वेलकम तो मैं चैनल और आज हम बात करने वाले हैं वे मैं फेड़िट बील स्या सीरीज के एपिसोड 11 के स्पालर के बारे में तो पिछले एपिसोड के मुदाबिक पिसा एंग के मॉम ने भी कभी को एकसेप्ट कर लिया था कर कभी को पिसा एंग की डिमांड से डर लग रहा था क्योंकि पिसा एंग बॉइफरेंड की तरह कभी के कड़िब जाना चाता था पर अपने दोस्त से बात करने के बात कभी पिसा एंग के करीब जाने का डिसिशन लेता है इस वज़े से हम एपिसोड 10 के पार्ट 4 में पिसायंग और कवी को एक साथ इंटिमेट होते हुए देखा जिसके बाद कवी और पिसायंग के बीच में जो भी ओकोर्डनिस था वो सब खतम हो जाता है और दोनों एक दूसरे के और भी करेबा जाते हैं तो फिर अगली दिन सुबह नीन से जागने के बाद पिसायंग को अपने पास सोते हुए देखकर कवी को पिछली रात की उनकी पहली इंटिमिसी के बारे में सब कुछ यादा जाता है इसलिए कवी को होटो पर एक प्यारिसी मुस्कुराहाट हमीं देखने को मिलता है जिसके बाद कवी पिसायंग का हाथ पकल लेता है फिर हम इस पूरे एपिसोड में कवी और पिसायंग की बहुत सरी लवी डवी मुमेंट देखने वाले है जिसमें से एक में हम देखते हैं कवी और पिसायंग दोनों एक दूसरे के साथ वाटर गन से खेल रहे है और दोनों को ही होटो पर एक प्यारा सा मुस्कुराहत है जो कि पसनली मुझे देखने में बहुत ही क्यूट लग रहा है फिर हमें कभी और पिसायंग की प्यारी सी बातचित की एक सीन भी देखने को मिलता है जहाँ पर कभी पिसायंग से पूछता है मैं आप भी तक ये समझ नहीं पाया कि क्यों तुम मेरे जैसे किसी लेकों को इतना पसंद कर सकते हो तो कभी के बातों को जवाब में पिसायंग कहता है क्योंकि तुम क्यूट हो पिसायंग का जवाब सुन कर जैसे कभी थोरा से डिजापरेंट हो जाता है इसलिए वो दोबारा से पूछता है फिर यहाँ पर बहुत सारी क्यूट लेरके हैं तो इसका मतलब तुम क्यूट देखने वाले सभी को पसंद करते हो कवी की बात सुनकर पिसायंग समझ जाता है कि उसका पॉइफरिंग जेलस फिल कर रहा है और अभी पिसायंग को साफ साफ जबाब देने की जरूरत है इसलिए पिसायंग कवी की आखों में देखकर और इसका हाथ पकर कर उससे कहता है हो सकता है बहुत सारी क्यूट परसन है पर तुम्हारे जैसे क्यूट मेरे नजर में और कोई नहीं है इस बार पिसायंग का कॉंप्लिमेंट सुनकर कवी को बहुत ही शाय फिल होता है इसलिए वो पिसायंग का हाथ छुरा कर जाने लगता है कि तभी उससे कुछ याद आता है इसलिए वो पिसायंग को थैंक्यू कहता है उसको इतना प्यार करने के लिए पिसा एंग भी कवी की बात असे और उसके साथ बहुत ही कुछ था इसलिए हम इस एपिसोड में दोनों के कर्लिंग सीन भी देखने वाले हैं तो ऐसी ही उन दोनों का प्यार अभी एक बहुत ही प्यारा सा मोर पर है जो की एक बहुत ही प्यारा सा मोमेंट है ओके गाइज आज़के स्पाइलर में बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और बेल स्पाइलर के साथ तब तक के लिए बाई बाई दोस्तों